तो दोस्तों आज व्हाट्सएप ने ट्विटर हैंडल पे दो नए अपडेट जारी किए हैं और वो दोनों अपडेट को आप अपने व्हाट्सएप में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और कहां पे आपको ये दोनों अपडेट देखने को मिलेंगे, तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे और भी ऐसे टॉपिक्स पे वीडियोस बनाने में मज़ा आते रहेगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना व्हाट्सअप ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अब आ जाना है सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे आपको नाम दिखेगा आपका, और नाम के जस्ट बगल में आपको यहाँ पे एक क्यूआर कोड का लोगो देखने को मिलेगा। अब ये लोगो क्या काम करेगा और इससे आपके व्हाट्सअप के अंदर क्या होगा, दोस्तों अब आपको किसी भी दोस्त को अपना व्हाट्सअप नंबर शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप उसे कहिए कि मेरा क्यूआर कोड स्कैन करो और आप मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट में ऐड हो जाओ। यस गाइज, अगर आपका दोस्त आपके पास नहीं है, कहीं दूर है, तो बस आप उसे एक लिंक शेयर करो और वो आपके कॉन्टैक्ट में ऐड हो जाएगा। उसे आपका व्हाट्सअप नंबर सेव करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उस लिंक पर क्लिक करेगा और आपके व्हाट्सअप में ऐड हो जाएगा और आप बातें कर सकते हैं। तो दोस्तों लिंक वाला भी मैं आपको बताऊंगा, पहले मैं आप सभी को क्यूआर कोड वाला बता देता हूं। तो यहां पे देख सकते हैं, जैसे ही आप इस क्यूआर कोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो माई कोड के अंदर आपको यहाँ पे क्यूआर कोड दिख जाएगा। अब अगर आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो आप मेरे व्हाट्सएप के अंदर ऐड हो जाओगे, लेकिन आप ऐड नहीं हो सकते हो मेरे व्हाट्सएप के अंदर। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे एक ट्रिक लगाया है जिससे कि ये क्यूआर कोड चेंज हो चुका है। और वो ट्रिक कौन सी है तो आपको मैं बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अब देख सकते हैं यहाँ पे ये क्यूआर कोड दिख रहा है, आपका नाम भी दिखेगा और प्लस में यहाँ पे आपका नंबर भी दिखेगा। तो अब आपको करना क्या है, जिसको भी आपको अपने व्हाट्सएप के अंदर ऐड कराना है, जिससे आपको बातें करना है, अब उससे कहिए कि भाई ये मेरा क्यूआर कोड को स्कैन करो और तुम मेरे से बातें करना स्टार्ट कर सकते हो। तो उस दोस्त के अंदर आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। और देख सकते हैं यहाँ पे मेरा नाम सेव है, लेकिन यहाँ पे अगर आपका नाम सेव नहीं रहेगा तो यहाँ पे उसको नंबर शो करेगा। तो इस तरीके से इस क्यूआर कोड की मदद से किसी भी नए फ्रेंड को आप अपने व्हाट्सएप के अंदर ऐड कर सकते हैं। अगर आपका दोस्त आपके पास नहीं है, दूर है, तो आप उसे मैसेज में एक लिंक भेज सकते हैं जिससे कि जिससे कि वो आपके व्हाट्सएप के अंदर ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ऊपर में एक शेयर का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जिसको भी जिस माध्यम के थ्रू आप सेंड करना चाहते हैं आप सेंड कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे इसे व्हाट्सएप के अंदर शेयर कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे रिसीवर को मिल भी चुका है और यहाँ पे आपका प्रोफाइल दिखेगा, नेम दिखेगा और आपका क्यूआर कोड दिखेगा। और नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिंक है। अब आपको करना क्या है, इस लिंक को कॉपी करना है और जिसे भी आपको भेजना है बस यहाँ पे कॉपी करो और उसे किसी भी माध्यम से भेज दो। जैसे ही वो आपके लिंक पर क्लिक करेगा आपका व्हाट्सअप चैट ओपन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने क्लिक किया और यहाँ पे ये व्हाट्सअप चैट ओपन हो गया है। तो इस तरीके से आप इस दोनों अपडेट का मज़ा ले सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात कर रहा था एक ऐसे चीज़ के बारे में जो आप मेरा क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो भी आप मेरे व्हाट्सएप के अंदर ऐड नहीं हो सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये व्हाट्सएप के अंदर ही एक फीचर है जिससे आप अपने क्यूआर कोड को रीसेट कर सकते हो। यस गाइज, लिंक और क्यूआर कोड दोनों रीसेट हो जाएगा। अगर आप कहीं पे इसे शेयर कर दिए हो तो शेयर करने के बाद बहुत सारे स्पैम मैसेज भी आपको आने लगते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप इस क्यूआर कोड को रीसेट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस थ्री डॉट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप विंडो खुल जाएगा और को कहेगा कि आपका जो क्यूआर कोड है और इनवाइट लिंक है वो दोनों काम करना बंद कर देगा अगर आप रीसेट पे क्लिक करेंगे तो। तो जैसे ही आप रीसेट पे क्लिक करेंगे तो आपका नया क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा और नया लिंक भी जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से आप अपने क्यूआर कोड को रीसेट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। अब दोस्तों बात आती है कि इस अपडेट को अपने व्हाट्सएप के अंदर आप कैसे ऐड करेंगे। तो उसके लिए आपको बीटा यूजर बनना जरूरी है। अगर आप बीटा यूजर हैं तो जाइए प्ले स्टोर पे और इस व्हाट्सएप को बीटा यूजर में अपडेट कर लीजिए और उस, और उसके बाद आपके फ़ोन में भी ये वाले दोनों फीचर आपको मिल जाएंगे।